योग दिवस पर विशेष हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। ये योग दिवस विशेष ही। योग करने का ऐसा भी जुनून 1500 फीट ऊंची किले की पहाड़ी पर 250 से ज्यादा सीढ़ी चढ़कर करते हैं प्रतिदिन योग और रहते हैं निरोग। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 21 जून को विश्व योग दिवस की शुरुआत किए जाने के साथ ही रायसेन में भी योग से प्रेरित होकर रायसेन की ऊंची पहाड़ी पर नियमित रूप से पिछले तीन सालों से ज्यादा समय से रायसेन फोर्ट क्लब के सदस्यों द्वारा प्रतिदिन सुबह छह बजे से योग आसनों का अभ्यास किया जा रहा है। जब रायसेन फोर्ट क्लब के सदस्यों ने किले की पहाड़ी पर योग अभ्यास करना शुरू किया था, तब सदस्यों की संख्या कम थी, लेकिन फिर योग अभ्यास से प्रेरित होकर अन्य शहर के लोग भी योग अभ्यास करने के लिए जुड़ते चले गए और आते गए। वर्तमान में किले पर बड़ी संख्या में लोग बाग योग करने के लिए पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि रायसेन किला करीब 1500 फीट ऊंचाई पर स्थित है और किले पर पहुंचने के लिए 250 से ज्यादा सीढ़ियां चढ़कर पहुंचना होता है। किले की ऊंचाई तक पहुंचने के लिए इन सीढ़ियों को चढ़ पाना युवाओं के लिए भी मुश्किल होता है, लेकिन शुरुआती दिनों में योग अभ्यास करने पहुंचे गंभीर बीमारी का सामना कर रहे ऐसे लोग जिनका बिस्तर से उठ पाना भी मुश्किल था, लेकिन अब प्रतिदिन योग अभ्यास करने से ऊंची पहाड़ी पर पहुंचते हैं और वो योग करने के लिए पूरी तरह से अब स्वस्थ हो गए हैं। रायसेन फोर्ट क्लब के सदस्यों के सभी वर्ग के लोग जुड़े हैं, जिसमें डॉक्टर, एडवोकेट, युवा, व्यापारी शामिल हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें सेवा निर्मित कर्मचारी और ऐसे लोग भी शामिल हैं जिनका हार्ट अटैक तक का ऑपरेशन हो चुका है, जिनकी बाईपास सर्जरी हो चुकी है।
आप कैसा महसूस करते हैं योग करके किले पर आकर?
योग करके हम लोग स्वस्थ महसूस करते हैं और मैं डायबिटीज़ का पेशेंट था मेरी डायबिटीज़ चार सौ से ऊपर रहती थी आज एक सौ तीस एक सौ दस पर है।
कब से आ रहे हैं आप किले पर?
मेरे को तीन वर्ष हो गए हैं।
मनावर से हमारे संवाददाता कलीम खान की रिपोर्ट। मनावर के ग्राम बाकानेर में एक मुस्लिम परिवार ने आपसी विवाद के चलते शरीयत को बनाया मजाक। मनावर विधानसभा के ग्राम बाकानेर निवासी कासिम पिता सुल्तान खत्री ने अपनी बीवी को शरीयत के तहत लिखित में तलाक देकर दूसरी बीवी से निकाह कर लिया। वहीं कासिम की पहली बीवी ने सेंधवा न्यायालय में घरेलू हिंसा, दहेज प्रताड़ना एक के बाद विवाद प्रस्तुत किया तो कासिम पिता ने सुल्तान खत्री ने सेंधवा न्यायालय में नोटिस मिलने से सुल्तान ने सेंधवा न्यायालय में यह जवाब दिया कि अपनी पहली पत्नी को तलाक दे दिया है, इसलिए मैं भरण पोषण व भजारे गुत्ते गुजारा भत्ते के लिए पात्र नहीं हूं। जबकि कासिम ने मनावर न्यायालय में यह बात प्रस्तुत किया है कि मैंने मेरी पहली पत्नी को तलाक नहीं दिया है और मेरे साथ मेरे बाकानेर में आकर रह रहे हैं। वही पीड़ित का कहना है, मुझे शरीयत के हिसाब से तलाक दे दिया गया है, अब वे बगैर हलाला कासिम के साथ नहीं रह सकते।
यहाँ मनावर में एक दावा लगा रखा कासिम ने अपनी पत्नी सुमैया के खिलाफ। तो जो सुमैया है वो सेंधवा की निवासी है। तो सुमैया के द्वारा सेंधवा न्यायालय में एक घरेलू हिंसा के तहत और भरण पोषण के लिए दो दावे लगा रखे थे, लेकिन सुमैया के पति ने वहाँ जवाब ये पेश करा था कि वो सुमैया को तलाक दे चुका है और इसलिए वो भरण पोषण देने का कोई पात्र नहीं रहेगा।
छतरपुर बक्सवा से हमारे संवाददाता अंशुल असाटी की रिपोर्ट। बक्सवा में उत्कृष्ट विद्यालय में खेल परिसर में मनाया गया योग दिवस। विश्व योग दिवस के अवसर पर विकास खंड शिक्षा अधिकारी के तत्वाधान में आज सुबह उत्कृष्ट विद्यालय के खेल मैदान परिसर में अतिथियों से भर गया। छह बजे से आना शुरू हुआ। इसके बाद झारखंड से प्रसारित प्रधानमंत्री ने सीधे प्रसारण का वीडियो के माध्यम से संदेश सुनाया गया। इसके बाद सात बजे से योग अभ्यास कार्यक्रम शुरू हुआ, जिसमें बैठकर खड़े होकर एवं लेटकर लगाए जाने वाले आसन किए गए, जिनको योग शिक्षक योगेंद्र सिंह चौहान एवं व्यायाम शिक्षक देवी सिंह राजपूत द्वारा प्रदर्शित किया गया। इसी में योग के अष्टांग भागों का बताया गया। आज के इस अवसर पर राजनाथ सिंह सीईओ जनपद पंचायत लखनलाल पाठक और सीएमओ नगर परिषद झाम सिंह, तहसीलदार विजय सिंह इत्यादि लोग शामिल हुए।